नमस्कार दोस्तों मैं अरी सिंगल हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं देखो मैं अभी जो पेपर मेरे बेग्ग्राउंड में आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर यह एक्जाम 2015 में आया हुआ है और हिंदी का कुष्ण पेपर है यह आर्पियसी की वे होगे कि आर्पियसी जो पेपर दिया है किस तरह का है कोई अशुद्धी जैसे मेरी टाइपिंग में किसी में भी ना रह जाए एक वो साइकलोजी भी काम करते दोसरी बात इसा है कि देखो हम क्या करेंगे जो आर्पियसी के जितने भी कुष्ण पेपर हैं जो जिनमी की हि एक आइडिया लग जाएगा कि आपकी तैयारी किस लेवल की है और आपको आगे तैयारी को किस लेवल की बनाना है तो आप भी मेरे साथ साथ क्या करेंगे इन कुष्ण को करेंगे और एक तरह से यह एक्जाम तक चलने वाले एक ऐसी सीरीज होगी जो आपको आपकी ग्री तौदन ग्री तौदन अब ग्री तौदन सब्द का सही संदी विच्छित करवाना है अपने को अब देखिए यदि किसी शब्द में पहले दूसरे तीसरे वर्ण में संदी वाले कुष्ण में यदि अउ की मात्रा आ जाए क्या आ जाए अउ की मात्रा तो ऐसा शब्द क्या होता है ऐसा शब्द व्रिद्धी संदी का हो सकता है व्रिद्धी संदी का रूल क्या है देखो वृद्धी संदी का रूल है यदि पिलस से पहले ए या आ की मात्रा हो तथा पिलस के बार ओ या अउ स्वर आ जाएं तो क्या होता है ए आ की मात्रा इस ओ अउ से मिलकर ब्रद्यादेश होकर अउ का निर्मान करती हैं अउ बना लेती है क्लियर अउ स्वर बन जाता है ब्रद्यादेश हो जाता है बिलकुल लेमेन लेंग्विज में अपन बात करेंगे जिससे इंगलिश मीडियम वगेरा के बच्चे आप कनेक्ट कर पाओ इस चीज से देखिए तो गृत ओधन है अब यहां पर अउ है तो तोड़ने का तरीका क् ऒएक वाल रॉक की मातरह लगी हुए उस वर्न को एक वार ऐकी मातरह में और एक वार आ की मातरह में लिख लो गर्ट और घृता हमने पता है कोई शब्द नहीं होता ओधन माने तो चावल होते तो मतलब गृत माने घी ओधन माने चावल तो हमें पता यही सही संदी विच्छेद है तो देको पहला option है गृत प्लस ओधन यह तो गलत हो गया गृत प्लस ओधन हम तुरण समझ गए एकदम mathematics की तरह आपके नंबर आते हैं को कर पाएंगे चलो दूसरा कुशन देखते हैं दूसरा प्रशन देखिया मैं इसको मिटाता जा रहा हूँ ठीक है तो अपने क्या है पहले कुशन का answer है second वाला दूसरा उपरी प्लस उक्त की संदी होगी अब देखना मित्रों यहाँ पे शब्द है उपरी प्लस उक्त देखो मैंने लिखा उपरी और मैंने लिखा उक्त हमें संदी में यह यन संदी पढ़ने पर पताया जाता है यहन संदी का यह सूत्र होता है कि यदि पिलस से पहले चोटी या बड़ी ए की मातरा हो तता पिलस के बार यह समान स्वर हो तो क्या होता है पिलस से पहले आने वाली चोटी ए की मातरा है बड़ी ए की मातरा यह हलंत में परीवर्तित हो जाती है तो ई क्या होगी यह हलंत में परिवर्थित हो जाएगी शब्द क्या रहेगा रहे हलंत ई की बन गिया यह हलंत और बाद का उक्त एजटे जा जाएगा देखो तो शब्द क्या बन जाएगा उकी मातरा यह में लग जाएगी और रह क्या करेगा अपने बाद वाले वर्ण के क्या हो जाएगा उपर जाकर बैठ जाएगा थो अब क्या होगा उपर्युक्त शब्द क्या बनेगा उपर्युक्त यह शब्द एक्त ओंटेंगा तडिखो हमसी पहे उपिंट्री यूक्त और उपरी उक्त तो आ का सबस्क्राइब औह ilust harus knowing कि recording आपने किया कोई दिक्कत नहीं देखते हैं समास कमास का ऑधारन है दूसे में होता है प्रत्म्पद और डूसरा पद्त समास के शब्दों मैं क्या होता है mode योजक चिन लगा हुआ होता है गरगर में आप का यह योजक चिन ने तो लगा हुआ है देखो योजक चिन लगा हुआ हो लेकिन शब्द एकी शब्द अगर δो वार repeat हो जाए तो ऐसा समास वे वह वाव समास होता है अव्विः बन जाता है कि लिए विशिशन मन जाता है इसलिए घर rookie of ४ूर्ण चैन्सर नहीं ओर हटों हाथ, Ah Cube है, हाथ 두ों में भी क्या player हो गया, हाथ और हाथ, again communication मिल रही है एक ही शब्त की पुन्रावृति हो और भी होती है, जब शब्त की पुन्रावृति हो रही है तो क्या है द्वन्द समास नहीं है तो इसलिए क्या होगा ये भी हवे समास है अब शीत माने फंडा पूस्न जरूरी नहीं है की द्वन्द समास का हर शब्द बीच में योजक चिन लेकर आएगा या नहीं एक शिरोर एखामे भी हो सकते हैं तो देखो हैं भिलूम शब्द सीत और उष्ण शीतोष्ण तो क्या है सीत और उष्ण तो देखो यह द्वंद समास हो गया ना अपने आप विग्रह से भी यथा शीग्र यथा क्या है एक अव्या है यथा क्या है एक अव्या है औ मिसले क्या होगा द्वंध समास का उधारन कौन सा होगा सि तोष निसलिए तीसरे कुश्चन का आनसर क्या होगा तीसरा होगा आगे चलिए शबद का उचिद विगर है रसोई घर अगेखि तो बर स 돼को मैट रसोई घर जैसे कि यह पूरा का पूरा एक घर है जिसमें इस वाले शक्षन में रसोई बनती है इस वाले शक्षन में पूजा होती है इस वाले शक्षन में इसनान करते हैं यहां पर रसोई का काम होता है और इस पूरी संरचना को क्या कहते हैं घर कहते हैं तो आप अगर समास की बात करो समास बिग्रे की बात करो तो देखो रसोई कहा है घर के अंदर है रसोई किचन जो यहां बनी हुई है रसोई यहां बनती है रसोई माने होता है बोजन रसोई माने किचन नहीं है रसोई तो बोजन होती है ठीक है तो देखो घर यह पूरी संरचना है इसमें इस जगे पर इस वाले शेक्षन में इस व तो इसका अंसर क्या होगा तीसरा ओगा इसका अंसर ना दूसरा होगा ना पहला होगा ना चोथा होगा तो रसोई घर का सही विग्र है क्या होगा रसोई के लिए घर आपा राम से पहचान सकते हैं सर। किस सब्द में कृत्व पृत्य का प्रयोग हुआ है या किस सब्द में कृत्व प्रित्य को होते हैं कृत्व पृत्य और तद्द्द्ध पृत्य क्विक्शन, क्रिया धातू जो होती है उसके बाद जो प्रत्य लगता उससे बनने वाला शब्द होता है वो क्रिदंत कहलाता है और वो प्रत्य क्या कहलाता है किर्थ प्रत्य क्रिया धातू के पीछे लगता है तद्धित प्रत्य वो होते हैं जो संग्या सर्वनाम विशेशन और अव्व आपको क्या करना है क्रिध प्रित्ते पूछा है मतलब क्रिया धातू में प्रित्ते लगकर बना Zирован Technology क्रित्त प्रित्ते के लाएगा जो देखो क्या कर लो च रो जो प्रित्ते हैं उन बुरा बुराई किसे बना बुरा से बुरा से बुरा विशेशन है उंचा नीचा यह क्या है अबवे शब्द है तो यह तो तदित प्रित्य के आप आप से कर सकते हो ता प्रत्य युक्त शब्द नहीं है अपने को डोड़ना है कि किस शब्द में ता प्रत्य नहीं देखते हैं मानव पिलस्ता मानवता जाती वाचक संग्या है मानव इसमें प्रित्ते लगाया मानवता भावचक संग्या बन दी तो हम संग्या में भी इसको पढ़ते हैं मूर्ख पिलस्ता मूर्ख क्या है एक विशेशन मूर्ख व्यक्ति मूर्ख पुरुष मूर्ख वालत तो मूर्ख क सुंदर भी क्या एगंगिए सुंदर पर होता है अगर सुंद उसमें आ परत्य लगा डिते हैं तो क्या बन जाएगा, इस तरी लिंग शब्द बन जाएगा, सुता, मानि बेटी, तो है न, इसमें ता प्रत्य नहीं है, बलकि इसमें आ प्रत्य है, इसलिए आंसर छटवे का क्या हो जाएगा, तीसरा, समझ रहो, अगला प्रिश्ण देखिए, सात्मा, निमने लिखित में से नी उपसर्ग रहित, शब्द है, कि ऐसा शब्द छाटिये, जिसमें नी उपसर्ग के रूप में नहीं आया हो, तो देख लेते हैं, नी प्लस वास, निवास, वासकर्त रहना होता है, नी प्लस डर, डर से रहित, नी प्लस हत्ता, नी हत्ता, हतियार से रही, जिसके हाथ वात में कुछ नहींैं वैसा नहीं यह तो नहीं हूँ यह क्या होगा अगर उपसर्ग कुश्चन तो आपको पता होगा ऐसा कोई भी उपसर्ग हिंदी में नहीं है जिसके बात विशर्ग लगजाएँ ene ती नहीं है थीक है तो क्या होगा नी अभी इसमें शल्ग मार्आ है आपको उपसर्ग अगर डूड़ना है तो इसमें से सलीट वाला उपसर्ग होगा तो देको निस हलको उपसर्ग होगा निस प्लस गैब तो क्या हो जाएगा जब इस सी affect को इस जोड़ें से क्या हो जाएगा चौथा अगला देखिए आटवा कुशन निम्लकित में से कौन सा शब्द देशज है तत्सम तदवब देशज और विदेशी शब्द आपके के सिलेबस में टॉपिक है शुकर समझना होता है सब्दग्यान को ऑर सब्द अच्छा टॉपिक के दो अम रभीस सब दो है यह देशी शब्द नहीं है सब्जी गान अमधर शोलभ आला व्राव्से घंवार वाना है को तो मतलब यह थे शब्द नहीं है लो और तो मतलब यह की नहीं है यह तीनों तो देशी नहीं है कबड़ी कबड़ी क्या है रोग यह देशी शब्द होता है गाउं कुला इसे तो क्या होता है क्यों संस्कुर्थ में बॉलते, वह कबड़़ी-कबड़़ी-कबड़ी-कबड़ी, ऐसे तदभवे मानते हैं, लेकिन वैसे अगर देखें, तो कबड़़ी एक देशी ग्रामीन शब्द है, ये यूज खेल है, उसके लिए, तो कबड़ी के लोकल गेम भी है, इसलिए कबढडी खोगो तो एक ग्रामीन शबद देशस्चबदए तो इसलिए कबढडी क्या होगा देशस्चबद होगा के लिए कि वह शब्द जो ने Sanskrit का हो ने सनस्कृत का अबरेंश हो बलकि किसी प्रदेश में लोगों की बोलचाल से उत्पन हो गया हो कहलाता है जै जो बेडेस सब्दू कि समान मतलब संसक्रत के शब्द के संदू हिंडी में परिछ लेते हैं उसी रूप में घू बहु तो विदेश सी शब्दू जो विक्रस रूप हे वह चल चुका है उसे नहीं लेकिन जो देश सब्द है वो क्या होते हैं संस्कृत के अब बलकि लोगों प्रदेश में लोगों की बोल चाल से उत्पन हो गए होते हैं तो ऐसे शब्द क्या क्या लाते हैं अगला देखिए कुछ दस्वे नंबर का निम्नी लिखत में से तदवब शब्द छाटिए शाप शाप क्या है अभी शाप ऐसे बोलते हूं शाप एक तत्सम सब्द है संस्कृत का शब्द है शाप चाहू तुम्हें शाप दिया जाता है शाप अपनों से अशुद्ध में लिखते हैं श्राप तो जब भी आप किसी के सामने खड़े हैं और आपसे कोई गलती हो जाए और व श्राप क्या बोलते हैं श्राप तो चुप रहना रियक्ट मत करना घर पे आजाना उस को छोड़ देना और जब अधर से मुड़ो चलने लगो तो मुस्कुराना कि उसका जो उसने श्राप दिया ना वह नहीं लगेगा अशुद्ध दे दिया बेटे ने अशुद्ध दे संध्यां का फिगा होता है कि संध्या का घर अध्य वागी क्या को मतलब होता है ए अग्ये को शमठ तो देखो इसमें संध्या से बना शांज तो देखो दसवी कुशन का आंसर क्या होगा दो इस चीज को याद रखेंगे अगला कुशन 11 विशेशन से निर्मित संग्या शब्द कौन सा है संग्या का निर्मान विशेशन जैसे क्या होता है बहावाचन जैसे कह रहा है कि विशेशन से निर्मित संग्या संग्या क्या है विशेशन से अंधि है संग्या कॉन सी है तो देख लेकर विशेशन बौरा और शो मैं पृत्त Hey और लड़ना यह तो क्रिया र iyकर्या तो ये क्रिया से बनी भावाचक संग्या है, सिलना पिलस आई, सिलाई, क्रिया से बनी भावाचक संग्या है, दुलना पिलस आई, दुलाई, तो क्या है, ये भी क्रिया से बनी भावाचक संग्या है, इसलिए क्या होगा, बिशेशन से निर्मित संग्या सब भी कौन सा होगा बुराई यह बुराई बावचक संग्या किससे बनी है बुरा बिशेशन से बनी है पृत्य लगा का पुरुष वाचक सर्वनाम का उधारने प्रश्न नमबर 12 कौन क्या होता है एक प्रश्न वाचक सर्वनाम होता है इस्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च-च्च्च्च्च्च्च-च्च् एक वह सर्वनाम भी यूज किया जाता है पुरुष वाचक सर्वनाम में वह, वह हमेशा अन्य पुरुष वाचक सर्वनाम होगा, जैसे वह आज जैपूर गया है, वह आज दिल्ली पहुच जाएगा, वह मुझे याद कर रहा होगा, तो देखो आपको यहात नहीं लाने जैसे मैं कहता, वह मेरी टेबल है, वह मेरी पुस्तक है, मानलोग कहीं पर मेरी पुस्तक रखे, छत को उसकी और इशारा कर रहा हूँ, वह मेरी साइकल है, तो क्या होता, यहाँ पर वह मैं संकीत कर रहा हूँ, तो निश्य वाचक होता, लेकिन मैं कह रहा हूँ, वह आज सर्वनाम की रूपांतर कौन होते हैं कारक और बचन तो इसमें क्या है कारक और बचन की रूप में जो रूपांतर है सर्वनाम का वहका तो वो देख रहे हैं पर तो उसका क्या नपुरुश्वाचक सर्वनाम है तो इसलिए आंसर क्या होगा बारवे का चौथा अगला देख बाचक जो समुच्छ बधक अव्य पढ़ोगे उसमें पॉरब्याइपम के उसमें पड़ोगे। कि मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा पुरण्तु तुम इसका गलत प्रयोग नहीं करोगे, इस तरह है, परंथु तथा, तथा भी क्या होता है? समझ बुदक के रूप में यूज होता है, यद्धिपी, तथापी, यह सब क्या है? समझ बुदक अव्या है, हैना? यद्दपी तत्था पी, ताकी, तत्था, परंतु, ये सब क्या है, समुच बुदक अब्या, पहले आओ, पहले पाओ, पहले आओ, पहले पाओ, तो आन्या करिया से पहले लगा दिया, पाओ करिया से पहले लगा दिया, तो जो शब्द करिया से पहले आए, जो शब्द या ऐसा अव्य शब्द जो क्रिया से पहले आए वो क्रिया विशेशन अव्य होता है तो यहां पर पहले क्या हो गया पहले समुच बोदक ना होकर क्रिया विशेशन हो गया क्या हो गया क्रिया विशेशन इसलिए क्या होगा निमले के तुमें से कौन सा सब्द समुच बोदक आएगी आपको चीजे बहुत लॉजिक के साथ आएगी आपको पेपर में रट्टा नहीं मार के जाना पड़ेगा ठीक है अब अगला प्रिशन देह को हमीसा क्रिया से पहले लगेगा अंदर आओ बाहर जाओ अंदर आओ आनी के आना क्रिया सी पहले लगा अंदर आओ तो लड़की एक निश्चित संख्यावाचि विशेशन ने तो यह तो नहीं होगा वह विस्मियादी बुधा कव्य तो ये भी रही होगा तथा समुच इस बुधÁ कव्य परिवर्तर नहीं होता आपको पता है लिंग वचन कारक या पुरुषब उते हैं इनकी वज़े से क्या होता है विकारी शब्दों में अपन होता है, विकारी शब्दे, संग्या, सरवनाम क्रिया और विशिशन, ठीक है, अब देख लेते हैं, इन में से, सरवनाम, एक विकारी शब्दे, तो उस towards me क्या होगा, देखते, काल के अनुसर प्रिवर्टन होता है, क्या तो देखो सर्वनाम का रूपांतरक है कारक और वचल सर्वनाम का रूपांतरक लिंग और काल नहीं है तो सर्वनाम आंसर नहीं होगा क्रिया का रूपांतरक देखते क्रिया काल के नुसर बदल जाती है रहा है रहा था रहा होगा बविश्य के लिए बर्तमान के लिए और भूद के लिए क्रिया क्या करती है क्रिया रूपांतरित हो जाती है तो काल क्रिया को रूपांतरित कर देता है तो काल क्या कर सकता है क्रिया में परिवर्तन कर सकता है क्रिया में होता है लेकिन सर्वनाम में नहीं होता है क्रिया वुझे से कोई परिवर्तन नहीं होगा वो हर काल में पहला ही बना रहेगा तो इसलिए अव्य शब्दों में कभी भी लिंग वचन कारक काल पर उसके नुसार परिवर्तन नहीं होता तो यह भी आंसर नहीं होगा विशेशन के रूपांतरक लिंग जैसे अच्छा अच्छी जाएगा तीनों कालों में यूज कर लो लेकिन अच्छा सेम हो राएं तो काल विशेशन का रूपांतरग नहीं होता है तो इसलिए इसका aúnसर क्या विशेशन भी नहीं होगा इसका अंसर होगा केवल क्रिया तो काल के अनुसार कीज अबुमरे परीवर्टन होता है परिया पचास कुश्चन ने पिछले वार आए हुएं तो तीन वीडियो में पचास कुश्चन अपन कर लेंगे ठीक है छोटी-छोटी वीडियो जल्दी-जल्दी क्विकली आप कोई भी काम करते समय इस तरह कुश्चन देखते रहेंगे आपकी प्रेक्टिस होती रहेगी आपको म